इंडियन Crypto Tax रूल के हिसाब से आपको 30 percent crypto tax plus two percent का टीडीएस पे करना होगा। लेकिन अकॉर्डिंग टू फॉरेनर एक्सचेंजेस के हिसाब से, लाइक Binance के हिसाब से आपको 15 परसेंट, तीस परसेंट और चवालीस परसेंट टैक्स पे करना पड़ेगा। और ठीक दोस्तों आज से 10 दिन बाद आपको 2 परसेंट का टीडीएस भी पे करना होगा, क्योंकि 1 जुलाई से टीडीएस अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों Binance और लाइक फॉरेनर एक्सचेंजेस की तरफ से जो स्लैब बनाया गया है 15, 30 और 44 परसेंट का, इसके बारे में अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं कि आखिर हम लोग किस स्लैब में आते हैं और किस स्लैब वाले को कितना पे करना पड़ेगा। हर एक चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि दोस्तों आप अगर इस वीडियो को मिस कर दिए तो काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे, क्योंकि आपका जो फंड होगा आई थिंक मोस्टली आप फॉरेनर एक्सचेंजेस पे ही ट्रेड करते होंगे, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं रंजन स्वागत करता हूं आप लोग को Crypto currency के दुनिया में। दोस्तों आप लोग को अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ अपने तरफ से एक लाइक एक कमेंट जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक और एक कमेंट से काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, दोस्तों Binance tax on crypto asset, जो कि Binance के ब्लॉग पेज के हिसाब से सारा डिटेल्स आपको ये अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। सो, यहाँ पे आप देख ले कि जो the crypto tax in India, जो कि यूनियन बजट सेशन में Crypto Tax अप्लाई किया गया है, रूल्स सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ, थर्टी परसेंट टैक्स, टीडीएस, सारा हर एक चीज़ को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है एक शॉर्ट में। अब यहाँ पे हम जानते हैं फॉरेनर एक्सचेंजेस का मतलब Binance का क्या रोल है। ओके, सो यहाँ पे देखेंगे डिफरेंस टाइप का यहाँ पे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, जिसमें कि टोटल थ्री टाइप का। एक सबसे पहला जो है कि बिजनेस टैक्स आपको पे करना पड़ेगा बिजनेस इनकम पे, and capital gain and loss पे, प्लस अदर इनकम पे टैक्स पे करना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम बिजनेस से शुरू करते हैं। Business income higher traders volume, मतलब सिंपली सी कि जो हाई फाई वाले हैं, मतलब बिजनेस टाइप का कैटेगरी में आते हैं, लाइक मिलियन, दस मिलियन, पाँच मिलियन, बीस लाख, दस लाख करोड़ में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो ये जो बिजनेस इनकम है उस पर एक टैक्स लगेगा, जिसमें क्या है कि जो नॉर्मल टैक्स थर्टी परसेंट है वो तो है ही, साथ के साथ इसमें एड ऑन किया गया है अठारह परसेंट GST में भी अप्लीकेबल। मतलब बिजनेस इनकम मिलियनों वाले के लिए, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख करोड़ वाले के लिए थर्टी परसेंट टैक्स प्लस में भी अठारह परसेंट का आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा, जो कि ये बिजनेस इनकम है। यहाँ पे सिंपली से क्लियर कर दिया है, मतलब मोर देन ट्वेंटी लाख, ट्वेंटी लाख मतलब दो मिलियन, दो मिलियन से अबव वाले के लिए बिजनेस इनकम के कैटेगरी में आएंगे, वहाँ पे आपको थर्टी परसेंट टैक्स प्लस अठारह परसेंट का जीएसटी में भी पे करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आते हैं कैपिटल गेन। आई थिंक आप लोग बिजनेस इनकम में नहीं आते होंगे, आप लोग कमेंट करें कि कौन कौन आ रहे हैं बिजनेस इनकम में। अब यहाँ पे हम जानेंगे कैपिटल गेन एंड लॉस। तो यहाँ पे आ रहा है लो ट्रेडर, जो कि हम लोग आते हैं, उन लोगों के लिए टैक्स रखा गया है। बट इसमें दो टाइप का टैक्स है, एक शॉर्ट टर्म गेन जहाँ पे 15% टैक्स पे करना पड़ेगा, एक लॉन्ग टर्म उसमें आपको 20%। अब यहाँ पे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म क्या है, सपोज डेट आज के डेट में हम कोई कॉइन परचेज किए, वो 6 महीने 12 महीने से पहले, 18 महीने से पहले, 24 महीने से पहले, 30 महीने से पहले उसे हम सेल आउट करते हैं, उसमें जो प्रॉफिट होता है उसका हमें मात्र 15% टैक्स पे करना पड़ेगा। ओके, लेकिन उसी कॉइन को हम 36 महीने से एबव का होल्डिंग करते हैं तो यहाँ पे आपको 20% का टैक्स पे करना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ पे एक चीज़ और आपके क-, मतलब, अ, मन में आ गया होगा कि गवर्नमेंट ने तो 30% टैक्स लगाया है, 30% टैक्स पे करना पड़ेगा प्रॉफिट पे। तो उस चीज़ को भी हम क्लियर करेंगे कि आखिर ये जो 15-20% है वो कहाँ पे जाके मतलब जुड़ रहा है। अब यहाँ पे हम जानते हैं अदर इनकम, अदर इनकम में कौन सा टैक्स लगेगा। तो यहाँ पे सिंपली क्या है कि जो जिसका कोई सोर्स नहीं है, सपोज डेट आप सिर्फ, अ, हम आपको 2 मिलियन का बीटीसी भेज दिए हैं, 3 मिलियंस का यूएसडीटी भेज दिए हैं, इथेरियम भेज दिए हैं, मैटिक भेज दिए हैं, किसी भी प्रकार के एसेट भेज दिए हैं, डोज कॉइन भेज दिए हैं, शिबा इनु भेज दिए, कुछ भी भेज दिए हैं, जस्ट हम आपको भेज रहे हैं, आपके पास वो आपके पोर्टफोलियो में। ओके, आप उसमें ट्रेडिंग नहीं किए, आप अपना खुद का पैसा नहीं लगाए, वो कहीं से आया है, मतलब जिसका कोई सोर्स ना हो वो अदर इनकम्स में आएगा, उसका एक अलग टैक्स लगाएगा जो कि है पर आरबीआई गाइडलाइंस, जहाँ पे हाईएस्ट टैक्स लगा सकता है, यहाँ पे हाईएस्ट टैक्स स्लैब में वो आ सकते हैं। जिसका कोई इनकम का सोर्स नहीं है, आपका ट्रेडिंग का कोई सोर्स नहीं है, उस पे हाईएस्ट टैक्स लगा सकता है, वो भी बिजनेस की कैटेगरी में आ जाएंगे। ये भी चीज़ देख सकते हैं यहाँ पे बिजनेस इनकम में वो भी आ जाएंगे अदर इनकम वाले। तो इस तरह से 3 टाइप का ये टैक्स रखा गया फॉरेनर एक्सचेंजेस पे। अब इससे थोड़ा सा अगर हम नीचे आए तो यहाँ पे calculation the tax on private crypto gains, तो यहाँ पे दिया विथ नो सो चार्जेस, ओके, और एक है यहाँ पे विथ सो चार्जेस। तो इसके बारे में अच्छे से जानते हैं, हर एक को चीज़ को यहीं पे समझ आएगा कि क्या किस तरह से आपको कितना टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले विथ नो सो चार्जेस के बारे में जानते हैं। तो नो सो चार्जेस में क्या है, for any individual investing in crypto currency just assume an investment of 2 BTC at R S 1 lakh each. तो दोस्तों यहाँ पे जस्ट एग्जांपल दिया है कि जस्ट एग्जांपल आप 2 बीटीसी इन्वेस्ट कर रहे हैं, ईच बीटीसी का प्राइस 1 लाख का है। ओके, मानिए कि एक बीटीसी मतलब 1 लाख में जो इन्वेस्टमेंट किए हैं उसमें 70,000 का लॉस हो गया, प्लस एक का जो इन्वेस्टमेंट है एक बीटीसी का उसमें आपका 50,000 का प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पे जस्ट एग्जांपल दिया है कि जिसमें आपका 70,000 का लॉस हुआ है उसमें आपको टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा, जीरो टैक्स ऑन द 70,000 लॉस वाले and 30% tax on the 50,000 profit वाले, मतलब जिसमें आपको प्रॉफिट हुआ है उसमें आपको 30% टैक्स पे करना पड़ेगा, जिसमें आपको लॉस हुआ है उसमें आपको टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा। सपोज डेट एक एक लाख का इन्वेस्टमेंट है दो जगह, एक में आपको सत्तर हज़ार का लॉस हो गया है, एक में आपका एक लाख का डेढ़ लाख बन गया, मतलब पचास हज़ार का प्रॉफिट हो गया, जिसमें आपको थर्टी परसेंट देना पड़ेगा, इसमें आपको नहीं देना पड़ेगा। यही चीज़ यहाँ पे क्लियर किया गया। तो हम लोग दोस्तों आई थिंक ये विथ नो सो चार्जेस में आते हैं जो हम लोग हैं। अब यहाँ पे विथ सो चार्जेस क्या है, हर एक चीज़ को अच्छे से जानना दोस्तों, यही मेन इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आ रहा है different surcharges rate can be applicable depending on taxable income and investor intentions. मतलब क्या है कि यहाँ पे different type of surcharges लगाया गया है और यहाँ पे जो चीज़ें हैं कि टैक्सेबल मतलब जो इन्वेस्टर्स का इनकम कहाँ से आ रहा है, उसका इंटेंशंस क्या है, जो कि अभी जो अदर इनकम के बात किए थे, अदर इनकम आपका वो सेम चीज़ दोस्तों यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, वो सेम चीज़ यहाँ पे अप्लाई हो रहा है कि इन इन्वेस्टर्स का सोर्स क्या है, इसका इंटेंशन क्या है, उस हिसाब से अगर आप नॉर्मल ट्रेडर्स नहीं है, मतलब आप विथ नो सो चार्जेस में नहीं आते हैं, मतलब आपका ये लॉस कैपिटल गेन लॉस वाले में नहीं है, आपका ये अदर इनकम वाले में आ रहे हैं, आपका इंटेंशन अलग है। सपोज डेट आप जस्ट कुछ गेमलिंग के लिए कर रहे हैं, फिर जस्ट आप ट्रांजेक्शन्स के लिए आप क्रिप्टो यूज कर रहे हैं, बहुत सारे ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, मतलब मिलियनों में बिलियनों में ट्रांजेक्शन, मतलब सिर्फ ट्रांजेक्शन्स के लिए आप यूज करते हैं क्रिप्टो, तो उस केस में आपको आप सो चार्जेस के दायरे में आते हैं और अदर इनकम के दायरे में आते हैं, उस केस में आपको 10, 15, 25 और 37% जैसे टैक्स आप पे लगा सकता है आपके इनकम पे, प्लस 4% आपका सो चार्जेस अमाउंट पे लगा सकता है। तो यहाँ पे जस्ट एग्जांपल दिया है कि 0% टैक्स ऑन 17% लॉस, यहाँ पे भी अगर आपका लॉस होता है उसमें आपको टेन मतलब पे नहीं करना पड़ेगा इसमें भी, लेकिन वहीं पे अगर आपका जो प्रॉफिट हो रहा है इसी चीज में 30% टैक्स जो कि नॉर्मली गवर्नमेंट का रूल है, प्लस 10% आपका सोर्स चार्जेस, आप जिस कैटेगरी में आएंगे, हो सकता है यहाँ पे आपका 10 के जगह 15 भी आ सकता है, 25 भी आ सकता है, लेकिन जस्ट एग्जाम्पल आपका 10% सोर्स चार्जेस प्लस जो प्रॉफिट पे, ओके, प्लस यहाँ पे 4% टैक्स जो कि सोर्स चार्जेस अमाउंट होगा, तो टोटल कितना दोस्तों 30 10 40 4 44% आपको Crypto Tax यहाँ भी पे करना पड़ेगा। अब एक चीज और समझा दो दोस्तों कि जो 10 से 15% यहाँ पे बताया गया है इसमें कि कैपिटल गेन में अगर शॉर्ट टर्म है उसमें 15% और लॉन्ग टर्म 36 महीने से एबव है तो उसमें आपको 20% है, वो कहाँ पे पे करना पड़ेगा, किस कंडीशन में आएंगे। तो देखिए सबसे अब पहले जानते हैं अब टीडीएस के बारे में, वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस किस कंडीशन में 15%, किस कंडीशन में आपको 20% पे करना होगा। सो यहाँ पे द कॉन्सेप्ट ऑफ टीडीएस इसके बारे में जानते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सिंपली से है कि अगर आपका 10,000 से नीचे का ट्रांजेक्शन है उसमें आपको टीडीएस पे नहीं करना पड़ेगा, ओके, और 10,000 के अबव का ट्रांजेक्शन है उसमें आपको टीडीएस पे करना पड़ेगा। पूरे ईयर में पूरे ईयर में अगर आपका पचास हज़ार तक का ही ट्रांजेक्शन हुआ है क्रिप्टो से इन सबसे, वहाँ पे टैक्स भी आपको नहीं पे करना पड़ेगा, ना ही आपको टीडीएस पे करना पड़ेगा। अगर उससे एबव का होता है ढाई लाख तीन लाख का, तो वहाँ पे आप आईटीआर फाइल करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद टीडीएस आप जो पे करेंगे, अगर आपका ढाई लाख तीन लाख का एबव का हो जाता है, आप आईटीआर के दायरे में आ गए हैं, तो वहाँ पे टीडीएस जो पे करेंगे वो क्लेम कर सकेंगे। ओके, अब यहाँ पे जो हम जानेंगे कि मानिए कि हमारा पचास हज़ार तक का ही ट्रांजेक्शन है पूरे ईयर में, तो वहाँ पे टैक्स पे करना पड़ेगा या नहीं पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों वहाँ पे आपका क्या हुआ, टीडीएस से ही डिडक्ट हो जाएगा। अगर आपका टीडीएस दो दो परसेंट का आ रहा है, सपोज डेट आपका पचास हज़ार का ट्रांजेक्शन एक साल में है, ओके, और आप जो हर एक बार टीडीएस दे रहे हैं वो आपका टैक्स से ज़्यादा हो चुका है, मतलब थर्टी परसेंट ज़्यादा आपका कट चुका है। मानिए अगर आपका चालीस परसेंट आप टीडीएस ही पे कर दिए दो दो परसेंट के हिसाब से, और आपको टैक्स मतलब तीस परसेंट पे करना है, तो आपका तीस परसेंट वहाँ माइनस हो जाएगा, आपका दस परसेंट जो टीडीएस बचेगा वो एक इनकम टैक्स का आईटीआर का फॉर्म होता है, वो आप डाल के दस परसेंट टीडीएस क्लेम कर पाएंगे। तो मतलब पचास हज़ार के नीचे वाले टेंशन नहीं है, उससे ज़्यादा वाले के लिए आपको टैक्स टीडीएस हर एक चीज़ को कंपलसरी करना है और टैक्स तो पे करना ही है। तो दोस्तों यही चीज़ जो पंद्रह परसेंट बीस परसेंट रखा गया उसी केस में कि यहाँ से अगर आपका उससे कम का इनकम है तो वहाँ पे पंद्रह परसेंट ही अप्लाई होगा, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे टीडीएस ऐड हो जाएगा, और टीडीएस ऐड नहीं होता है तब तो नॉर्मली गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से आपको थर्टी परसेंट टैक्स पे करना पड़ेगा। तो I hope दोस्तों आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लिए ताकि आपको आगे चल के और भी ऐसे ही नए नए वीडियो जानकारी मिलते रहे। सो बाय, जय हिंद, जय भारत।